सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का वेलकम है मेरे चैनल में। तो रोज़ रोज़ रोटी सब्जी खा खा कर अगर आप बोर हो चुके हैं ना, तो आज वाली रेसिपी आपके लिए है। आज हम एक बहुत ही फेमस ट्रेडिशनल गुजराती रेसिपी बनाने वाले हैं। तो चलिए इसे बनाना करते हैं शुरू। मैंने यहाँ पर आधे कप से थोड़ी सी ज़्यादा यानी कि एक चम्मच ज़्यादा तुअर की दाल ले ली है। इसे हम एक से दो बार बिल्कुल साफ़ पानी से वॉश कर लेंगे। अगर आपके पास समय हो तो आप 15-20 मिनट के लिए या फिर आधे घंटे के लिए इसे भिगो कर भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर 15 मिनट के लिए इसे भिगो लिया था, फिर एक बार फिर से साफ़ पानी से इसे वॉश कर लिया। अब हम इस दाल को डालेंगे कुकर में। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर चार बड़े चम्मच मूंगफली के दाने ले लिए हैं, कच्ची मूंगफली ले ली है। और अब हम इस कुकर में डालेंगे पानी। इतना अच्छे तरीके से पानी डालेंगे कि ऊपर तक जो है दाल भीग जाए। थोड़ा सा ज़्यादा ही होना चाहिए पानी, इस बात का ध्यान देना है। इसमें स्वाद अनुसार हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। लगा लेंगे कुकर का ढक्कन और इसे आने देंगे तीन से चार विसिल। ये वाले कुकर का लिंक बहुत सारे व्यूवर्स मांग रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है क्योंकि ऑनलाइन ही मंगवाया था। अगर पसंद आए तो खरीद सकते हो, मर्जी आपकी है। अब जब तक वहाँ पर दाल पर लग रही है सीटियाँ, हम यहाँ पर वो दाल ढोकली वाली पतंगे बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप ले लिया है गेहूँ का आटा और आधा कप ले लिया है बेसन। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर एक टीस्पून अजवाइन ले ली है। अजवाइन को क्या करना है ना, हाथों से क्रश करके इस मिश्रण में डालना है ताकि जो है इसका फ्लेवर आ सके। साथ ही सूखे मसालों में हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक टीस्पून से थोड़ा सा कम नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक भी आप इसे कह सकते हैं। दो से तीन बड़े चम्मच के करीब हम इसमें ऑयल डालेंगे। सरसों का तेल नहीं डालना, नॉर्मल ऑयल जो भी हो, बिना सुगंध वाला कोई भी ऑयल आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सबसे पहले इन सारी चीज़ों को ऑयल के साथ अच्छे तरीके से हमें मिक्स करना है। आप देखेंगे बहुत अच्छे से जो है सारी चीज़ें मिक्स हो जानी चाहिए। उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। हमें यहाँ पर एक सेमी सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करना है। ऐसा आटा जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना हो, सेमी सॉफ्ट यानी कि थोड़ा सा सख्त हो, ऐसा आटा लगाकर हमें तैयार करना है। तो ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और ज़्यादा ज़्यादा ऐसे गूँथेंगे। तो अब आप देख सकते हैं किस तरीके का सख्त आटा मैंने लगाकर रेडी किया है। कवर करके पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद हमें क्या करना है ना, जब आप देखें कि ये थोड़ा सा सेटल हो चुका है, अब इसकी एक बड़ी सी लोई ले लेंगे और इसे बेल कर हमें तैयार कर लेना है। इसका प्रोसीजर जो है ना वो बहुत ही सिंपल है, बट एट लास्ट जो रेसिपी बनकर तैयार होती है ना वो बहुत ही कमाल की बनती है।
अच्छा, एक और सजेशन मैं आपको बताती हूँ, मैं सच्चाई बताती हूँ। लाइक जब मैंने पहली पहली बार इस रेसिपी को ट्राई किया था ना, तब मैंने क्या किया था ना, तुअर की दाल के साथ साथ थोड़ी सी मूंग की दाल भी मिक्स कर ली थी। उससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा हो गया था। तो जो नॉन गुजराती हैं, जिनको ये वाली रेसिपी एकदम ट्रेडिशनल वे में पसंद नहीं आती है, हो सकता है कुछ लोगों के फ्लेवर में मतलब टेस्ट बाइट्स में फ़र्क हो, तो आप ये वाला ट्राई करना। आधा कप तुअर की दाल लेना और आधे कप से थोड़ी सी ज़्यादा मूंग की दाल लेना और फिर इस रेसिपी को बनाना, आप इसके फ़ैन हो जाओगे। आज मैं बिल्कुल ट्रेडिशनल वे से बना रही थी ना, इसीलिए मैंने मूंग की दाल मिक्स नहीं की, बट हाँ मैंने अपना सजेशन आपके साथ शेयर कर दिया है। अब बस यहाँ पर जो हमने रोटी बेल कर तैयार की थी ना, उसकी थिकनेस बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान देना। उसके बाद हम इसे इस पीसेस, इस तरीके के पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहें तो वो डायमंड्स भी बना सकते हैं। मैं छोटे-छोटे इस तरीके से स्क्वायर्स ही बनाती हूँ, आपकी मर्ज़ी है, जो भी शेप चाहें आप दे सकते हैं। अब यहाँ पर सारी तैयारी हो चुकी, दाल अच्छे से बॉईल हो चुकी है हमारी, आप देख सकते हैं। तो जब स्टीम निकल जाएगी, कुकर का ढक्कन खोलेंगे और हल्का हल्का सा इसे मैश कर लेंगे। इस दाल का जो टेक्सचर है ना, वो एकदम स्मूथ होना चाहिए। तो आप दाल को थोड़ा सा मथ सकते हैं, जो दाल मथने वाला वो वुड वाला आता है ना, उससे आप अच्छे तरीके से इसे हल्का हल्का सा मैश कर लीजिए। टेक्सचर स्मूथ होना चाहिए, दाल दिखाई ना दे, इस बात का हमें ध्यान देना है। बस ध्यान देना वो जो पीनट्स है ना, उन्हें मत मैश कर देना, वो वैसे ही रहने देना जैसे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो दाल है ना, काफ़ी थिक लग रही है मुझे, तो ज़रूरत के हिसाब से आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड करके कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। अब बस फाइनल रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। तो एक कढ़ाई में ले लिया है मैंने थोड़ा सा तेल, कुछ मसाले लेंगे जैसे हींग, राई, जीरा, करी पत्ता, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा मेथी दाना, बहुत ही थोड़ा सा मेथी दाना। अगर आप नॉन गुजराती हैं या फिर ये वाली ट्रेडिशनल रेसिपी पसंद नहीं आती ना, तो मेथी दाना तो स्किप कर देना, पक्का बता रही हूँ, मेथी दाना फिर आपको पसंद नहीं आएगा। अब बस इन सारी चीज़ों को तेल में डालकर अच्छे से दो तीन मिनट के लिए भुनेंगे। और जब आप देखें ना कि सारी चीज़ें अच्छे तरीके से भुन चुकी है, तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, बहुत ही थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक टेबलस्पून के करीब धनिया पाउडर। सूखे मसाले डालते ही अच्छे तरीके से इसे मिक्स करना है। टमाटर आपको पहले से ही रेडी रखने हैं। मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया था, वो टमाटर हम इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक, ताकि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सॉफ्ट होकर कुक हो जाएं। बस इस तरीके से चलाते हुए अब हमें तब तक कुक करना है जब तक हमारे ये टमाटर सॉफ्ट ना हो जाएं। तो मैं यहाँ पर ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देती हूँ। वैसे आप चाहें तो यहाँ पर टमाटो की प्यूरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे और भी रिजल्ट अच्छा आएगा। अब बस यहाँ पर टमाटर हमारे बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। अगर आपको लग रहा है कि थोड़े से नहीं हुए हैं तो हल्का सा ऐसे मैश कर लेंगे।
ये जो मसाला है ना, इतना अच्छा चटपटा बनकर तैयार होता है ना कि आपका दिल खुश हो जाएगा। वैसे आप चाहें तो इसमें अपने पसंद के सूखे मसाले, जैसे थोड़ा सा गरम मसाला हो गया, थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी हो गई या फिर मैगी मसाला हो गया, वो भी ऐड कर सकते हैं। स्पाइसेस आप अपनी मर्ज़ी से डालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको घर में पसंद आनी चाहिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब बस हमने जो दाल एंड पीनट बॉईल करके रखा था, वो इसमें ऐड करेंगे। और उसके बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद ना हमें यहाँ पर पानी डालना होगा, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम जो ये दाल ढोकली बना रहे हैं ना, इसकी जो कंसिस्टेंसी है हमें स्टार्टिंग में पतली रखनी होगी। जब ढोकली हमारी धीरे धीरे कुक हो जाएँगी तो दाल भी कुक हो जाएगी, थिक हो जाएगी एंड उसके साथ ही सारी चीज़ें प्रॉपरली कुक हो जाएँगी। तो यहाँ पर ये जो सिचुएशन है ना, इसमें मैंने देखिए डेढ़ ग्लास के करीब पानी डाला है और इस तरीके की कंसिस्टेंसी की हमारी जो ये दाल है हो जानी चाहिए। यहाँ पर आप टेस्ट चेक कीजिएगा, काफ़ी अच्छी चटपटी दाल होनी चाहिए। उसके साथ ही मैं यहाँ पर एक चेंज करती हूँ, यानी कि ट्विस्ट करती हूँ। वैसे तो इस दाल में थोड़ा सा गुड़ और इमली पड़ती है, बट मैं यहाँ पर क्या करती हूँ ना, गुड़ और इमली की जो चटनी होती है ना, वो एक बड़ा चम्मच मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। इससे क्या होता है, फ्लेवर भी आ जाता है और उसके साथ ही वो इमली के जो दाने हैं वो वैसे नहीं आते हैं। बट आप चाहें तो थोड़ा सा इमली का पानी या फिर थोड़ा सा गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। और अगर आप दाल में खट्टा मीठा वाला टेस्ट पसंद नहीं करते हैं बट दाल ढोकली पसंद है, तो ये इमली और गुड़ वाला जो प्रोसेस है ना, इसको पूरा ही स्किप कर देना। उससे क्या होगा, चटपटी दाल के साथ ढोकली आपको मिलेगी जो कि बहुत अच्छी लगेगी। बस इसके बाद जो हमने ये ढोकली बनाकर रखी है, ये हम इसमें ऐड करेंगे। इसे उस स्टेज पर ऐड करना है जब दाल हमारी एकदम हॉट बॉइलिंग हो, जब अच्छा सा उसमें बॉयल आ रहा हो ना, उसी स्टेज पर ये सारी ढोकली आप इसमें ऐड कर लीजिए। फिर इसके बाद गैस का फ्लेम लो कर दीजिए बिल्कुल। थोड़ा सा हम इसमें हरा धनिया डालेंगे और अब आपको कुछ नहीं करना, बस ढक्कन लगाकर इसे 12 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। बीच बीच में आपको इसे चलाने की भी ज़रूरत नहीं है, बस कवर करके रखना है। 12 से 15 मिनट हो चुके हैं और सारी हमारी जो ढोकली है वो तैर कर ऊपर आ चुकी हैं, फूल चुकी हैं और बहुत अच्छे से कुक हो चुकी हैं। बहुत ही हल्के हाथ से हम इसे चलाएंगे और यहाँ पर गैस का जो फ्लेम है वो बंद कर देंगे, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी सी और थिक हो जाती है। एंड ट्रस्ट मी, आप इस रेसिपी को गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए, आपका दिल खुश हो जाएगा। मैंने इसे बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से बनाया है। आपको मैंने वो पॉइंट्स भी बताए हैं, अगर आपको ये ट्रेडिशनल वाली पसंद नहीं आती ना तो उन पॉइंट्स को आप स्किप कर देंगे ना, तो आपके लिए एक और नई और बहुत टेस्टी डिश बनकर तैयार हो जाएगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करना। कैसी लगी ये कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ जल्दी मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।